वीएमसी के टेस्ट्स देता थे। टेस्ट्स बहुत हेल्प किए थे। मतलब टेस्ट में, जैसे टेस्ट में नंबर आ रहे थे, मेरा मेंस में भी वैसे सेम ही नंबर आए थे। बोर्ड्स पे ज़्यादा फोकस किया नहीं था मैंने। लेकिन फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में अच्छे नंबर आ गए थे, जिससे परसेंटेज संभल गई थी।
ओके.
सी बी टी मैंने एक भी मिस नहीं किया था, सारे टेस्ट दिए थे और सेंटर पे जाके ही दिए थे। हमारे टीचर्स भी बोलते थे कि सी बी टी मिस नहीं करना, सेंटर पे जाकर देना है। आपको मतलब एग्ज़ाम में वो वाला प्रेशर नहीं होगा कि आप कंप्यूटर के सामने पेपर लिख रहे हो या पेपर अटेम्प्ट कर रहे हो। केमिस्ट्री आपकी एन सी आर टी अच्छे से करी हुई है अगर ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक स्पेशली तो आपके मीन्स के सवाल तो बहुत आसानी से हो जाएंगे, लेकिन वो एन सी आर टी ढंग से करना ही एक चैलेंज होता है। हॉस्टल लाइफ बहुत बढ़िया है। हमारे हॉस्टल के अंदर ही बैडमिंटन कोर्ट, क्रिकेट पिच और मतलब फुटबॉल ग्राउंड वगैरह सब है, तो खेल कूद होता रहता है हॉस्टल में। और रात को जगते हैं, मतलब स्लीप शेड्यूल तो पूरा हॉस्टल में बिगड़ा हुआ ही रहता है। रात को जगते हैं और फिर सुबह आठ बजे क्लास रहती है।
Hello everyone, this is Saurabh Kumar, आपका होस्ट vmc unscripted पे, सिर्फ वीएमसी यूट्यूब चैनल पे। और आज मेरे साथ मौजूद हैं IIT Kharagpur से आए हुए वेणुगोपाल, जो jee 2023 क्वालिफाई किए और एक्स वीएमसी स्टूडेंट हैं। So welcome Venugopal to this podcast of VMC.
Thank you sir.
तो आपने jee 2023 क्वालिफाई किया और अभी तो Main पे ज़्यादा फोकस रख रहे हैं, 99 प्लस Persentile आप लेके आए, है ना? तो जर्नी की आपकी बात करेंगे, बच्चों को अभी क्या इस समय, क्योंकि यही लास्ट के 3-4 महीने जो होते हैं, जो लास्ट मंथ्स होते हैं, वही सक्सेस को बेसिकली डिटरमाइन करते हैं। तो इससे पहले हम इसमें पहुँचे, IIT Kharagpur जो सबसे बड़ा कैंपस आईआईटी का माना जाता है, है ना, और सबसे पुराना भी शायद जहाँ तक मुझे पता है ना। तो घूम लिया पूरा कैंपस?
फिर पूरा तो नहीं घूम पाते, मतलब अभी भी पूरा नहीं घूमा है, लेकिन बहुत मेजर जगह तो कवर हो गई है।
तो मेजर ब्लॉक्स जो हैं, मतलब जो जहाँ जहाँ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं हैं वो सारे कवर कर लिए हैं।
हाँ, वो हो गया। बाकी जहाँ थोड़ा जंगल टाइप है वहाँ पर सिक्योरिटी भी लगी रहती है, तो अलाउड भी नहीं है वहाँ जाना।
ओके, तो कैसी हॉस्टल लाइफ कैसी है IIT Kharagpur की?
हॉस्टल लाइफ बहुत बढ़िया है। हमारे हॉस्टल के अंदर ही बैडमिंटन कोर्ट, क्रिकेट पिच और मतलब फुटबॉल ग्राउंड वगैरह सब है, तो खेल कूद होता रहता है हॉस्टल में। और रात को जगते हैं, मतलब स्लीप शेड्यूल तो पूरा हॉस्टल में बिगड़ा हुआ ही रहता है। रात को जगते हैं और फिर सुबह आठ बजे क्लास रहती है।
तो फिर सोते कब है?
सोते तीन चार बज जाते हैं, मतलब दो तीन बजे।
सुंदर पिचाई को भी मैंने एक इंटरव्यू में हॉस्टल लाइफ के बारे में IIT Kharagpur की काफ़ी बात करते हुए सुना है, तो मतलब उतनी ही एक्साइटिंग है। गुड। तो एक्साइटमेंट है आपके तो फादर भी आईआईटीएन है आप बता रहे थे, है ना? तो मतलब फैमिली में आप फर्स्ट आईआईटीएन नहीं हो। तो अब जो जर्नी जेई की थी 23 की, और जैसे अब जो बच्चे एस्पायर कर रहे हैं mains 23, 24 या एडवांस 24 के लिए, तो अब एक महीना अप्रॉक्सीमेटली हम कह सकते हैं कि बचा हुआ है जनवरी अटेम्प्ट के लिए। बोर्ड्स की डेट भी बाई चांस अभी आउट हो गई है। तो एक एक करके आंसर करते हैं कि आपने स्ट्रैटेजी अपनी क्या रखी थी जनवरी अटेम्प्ट के लिए जब आप लास्ट ईयर यहाँ पर थे, वीएमसी के अंदर थे और पढ़ रहे थे?
आ, हमारे तीन सब्जेक्ट्स हैं फिज़िक्स केमिस्ट्री मैथ्स। फिज़िक्स मेरा बहुत ही ज़्यादा अच्छा था मेरा मतलब फेवरेट सब्जेक्ट था ही और प्लस अच्छा भी नंबर आ जाते थे उसमें। तो उस पर मतलब फोकस था लेकिन बहुत कम था। केमिस्ट्री स्कोरिंग सब्जेक्ट है और मेरा ठीक ठाक था वो। तो उसमें मैं प्रीवियस ईयर पेपर्स सारे मतलब 2017 से लगाता गया और उसमें जैसे मैं अटेम्प्ट कर रहा हूँ तो जो सवाल मेरे से नहीं हुए उनकी एक डायरी लिख ली मतलब डायरी बना रखी थी। उसमें क्या मेरे को पता हो जाता कि ये सब मतलब क्या मेरे को पता होना चाहिए था जिससे ये सवाल हो जाता, वो मैं उसमें लिख लेता हूँ। और जब जैसे वीएमसी का मॉक होता था तो उससे पहले वो डायरी एक बार गो थ्रू कर लेता था मैं। और मैथ्स में, मैथ्स मेरा सबसे वीक था तो उसमें बस मेरा ये था कि मैं अटेम्प्ट जो भी करूँ उसमें कोई गलत ना हो, नेगेटिव मार्किंग ना आ जाए।
तो बेसिकली आप ये कह रहे हो कि केमिस्ट्री के पेपर को आप डीकोड करते थे एक तरीके से, है ना, कि जो प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हो रही है उसका आपने डिकोड कर लिया और फिर वो कॉन्सेप्ट को आप गो थ्रू कर लिया कि क्यों वो नहीं हो रहा है। बेसिकली एक तरीके से आप टेस्ट एनालिसिस की ही बात कर रहे हो डीपर लेवल पर जाके, है ना।
हाँ।
और मैथ्स में आप कह रहे हो कि आप कॉशियस हो गए थे कि जितना मैं करूँगा उसको मैं कोशिश ये करूँगा कि मैं हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ मैं उसको अटैम्प्ट करूँ।
हाँ।
तो मैथ्स में कोऑर्डिनेट, कैलकुलस, ट्रिग्नोमेट्री और अलजेब्रा, तो आपने क्या ऑर्डर रखा था जो इसमें आप जो अपना जो तैयारी कर रहे थे उसमें एफर्ट लगाने का?
कैलकुलस बहुत ज़्यादा वेटेज रहता है मैथ्स में और वो मतलब वो अच्छे से हो जाएगा तो मैथ्स का ठीक ठाक पोर्शन तो हो जाता है। फिर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आता है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आपको सारे फार्मूलाज वगैरह पता होने चाहिए, नहीं तो आपका कोई सवाल होगा ही नहीं। और ट्रिग्नोमेट्री तो हर सवाल में थोड़ा थोड़ा यूज़ होता है तो उसके भी आपको सारे फार्मूला पता होने चाहिए। मैथ्स में प्रैक्टिस रहता है, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा अच्छा है। तो मैं लास्ट में मैथ्स बस प्रीवियस ईयर जितना ही किया था, क्योंकि आप सारे प्रैक्टिस नहीं कर सकते हो इतना सा टाइम में।
तो जो जब क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं तो रिवीजन ऑटोमेटिकली हो जाता है बेसिकली, ये कह सकते हैं ना। और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री तो बेसिकली फॉर्मूले का ही गेम है आपको, और ख़ास तौर से कोनिक सेक्शन की बात करते हैं तो सब कुछ बड़ा क्लोज ही रहता है ना, कि मतलब वही टेंजेंट वही नॉर्मल, मतलब मतलब थोड़ा थोड़ा चेंज होता जाता है और आपने एक बार अप्रोच सीख ली तो आप क्वेश्चंस को कर पाते हो। तो लास्ट ईयर भी और अप्रॉक्सीमेटली इस ईयर भी अगर मैं देखूँ तो जनवरी jee mains ख़त्म हो रहा है और 20-22 दिन में ही बोर्ड्स स्टार्ट हो रहे हैं। तो एक बच्चों के दिमाग में ना बहुत आप कह सकते हो कन्फ्यूजन होता है, आपके टाइम पे भी होगा, है ना, तो आपने कैसे ओवरकम किया वो बताइएगा कि जेई की जो प्रेप है और जब बोर्ड्स में हम लिखने जा रहे हैं पेपर, तो दोनों में क्या डिफरेंस है और क्या एक्स्ट्रा एज हमें बोर्ड के लिए लेना पड़ता है या क्या एफर्ट और करना पड़ता है जिससे कि बोर्ड में एक रिस्पेक्टेबल परसेंटेज आ जाए? क्योंकि जब आप आईआईटी को एम कर रहे हो तो anything above 90 I think is good और anything above 85 is good.
तो बोर्ड्स के लिए तो मतलब आपकी जेई प्रिपरेशन आप ढंग से कर रहे हो तो बोर्ड्स के फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में आप ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करोगे, क्योंकि वो हो जाता है बहुत आसानी से फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स। इंग्लिश और फिफ्थ सब्जेक्ट बचता है, उसमें मैं तो एग्ज़ाम से तीन चार दिन पहले से पढ़ना शुरू किया था, वो चैप्टर्स पढ़ रहा था रीडिंग करके, और पिछले साल का एक बार पेपर देखा था मैंने बस सीबीएसई का ही, और वो देख के बोर्ड्स हो गया था।
सीबीएसई का।
बोर्ड्स पे ज़्यादा फोकस किया नहीं था मैंने, लेकिन फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में अच्छे नंबर आ गए थे जिससे परसेंटेज संभल गई थी।
ओके, तो आ, ऐसे सोचते हैं कि आ, जब आपने बोर्ड्स दे लिए लास्ट ईयर भी आई थिंक मिड मार्च में बोर्ड्स ख़त्म हो गए थे, तो जब आप अप्रैल jee main अटैम्प्ट पे जा रहे थे तो बोर्ड के एंड से लेके और अप्रैल jee main अटैम्प्ट तक आपने अपनी स्ट्रैटेजी को किस तरीके से फ्रेज किया था?
मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट में अच्छे Persentile बन गई थी, तो jee mains जो मेरी डेट थी उससे तीन हफ्ता पहले कुछ मैंने स्टार्ट किया था jee mains की प्रिपरेशन। उससे पहले एडवांस ही कर रहा था पूरा, मतलब एडवांस के क्वेश्चन ही लगा रहा था और जो वीएमसी की शीट्स रहती है और उनके मॉड्यूल रहते हैं वही कर रहा था। और जो मेन से पहले जो मेरी डेट थी उससे पहले करना शुरू किया सेम केमिस्ट्री ही। केमिस्ट्री जो डायरी बना के रखी थी मैंने उसको गो थ्रू करता था। आ, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इनऑर्गेनिक में और ऑर्गेनिक में रहती है, उनके लिए एक एक शीट बना दी थी मैंने चैप्टर समरी टाइप। तो वो एक बार रीडिंग करके वीएमसी के टेस्ट्स देता थे। टेस्ट्स बहुत हेल्प किए थे, मतलब टेस्ट में जैसे टेस्ट में नंबर आ रहे थे मेरा मेंस में भी वैसे सेम ही नंबर आए थे।
तो इसी बात को आगे बढ़ाते हैं क्योंकि बच्चे ना कई बार ऐसा सोचते हैं, क्योंकि मैं इतने सारे बच्चों से हम लोग मिलते रहते हैं, है ना, कि सीबीटी नहीं देते, घर पे बैठ के टेस्ट दे लेते हैं, या टेस्ट देने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, टेस्ट का पेपर ले लेते हैं और उसका फिर सोल्यूशन पढ़ लेंगे। तो क्या मतलब राइट अप्रोच क्या आपने अपनाई थी और आप क्या as a as a senior, क्योंकि ये सब अब अगले साल आपके पास आएंगे, रैगिंग तो होती नहीं है बट आपके जूनियर ही होंगे, तो क्या आप एडवाइस देना चाहते हो? आपको मिलेंगे भी सारे एक्स वी एम सी अगले साल आई टी के अंदर।
हाँ, सी बी टी मैंने एक भी मिस नहीं किया था, सारे टेस्ट दिए थे और सेंटर पे जाके ही दिए थे। हमारे टीचर्स भी बोलते थे कि सी बी टी मिस नहीं करना, सेंटर पे जाकर देना है। आपको मतलब एग्ज़ाम में वो वाला प्रेशर नहीं होगा कि आप कंप्यूटर के सामने पेपर लिख रहे हो या पेपर अटेम्प्ट कर रहे हो। तो और सी बी टी में सवाल भी मतलब उसी लेवल के आते थे जिस लेवल के असली पेपर में होते हैं।
तो सीबीटी देना बहुत सीबीटी देने से भी ज़्यादा उसके बाद उसको एनालाइज करना, जो आपके सवाल गलत हुए हैं और जो आपने अनअटेम्प्ट अनअटेम्प्टेड थे आपके सवाल, वो दोनों का एनालाइज करना मतलब और वो जिस वजह से नहीं हुए थे वो एक बार टॉपिक जाकर पढ़ लेना और फिर आपको वो सवाल हो रहा है। बेसिकली क्वेश्चंस आपको एनालाइज करने ही हैं आपके टेस्ट्स के।
तो एक बार strategy for physics, strategy for chemistry and strategy for mathematics for 99 plus percentile in JEE mains आपके आपकी जबान से।
केमिस्ट्री में इनऑर्गेनिक बहुत अच्छे से, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक बहुत अच्छे से करनी है। फिजिकल के ज़्यादा क्वेश्चंस आते नहीं हैं मेंस में, मतलब एक दो आते हैं और आपका प्रिपरेशन ठीक ठाक है तो वो हो जाते हैं। इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक के लिए भाई प्रीवियस ईयर पेपर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, क्योंकि रिपीट भी हो जाते हैं या सेम कॉन्सेप्ट पे ही क्वेश्चंस आ जाते हैं। और इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक दोनों ही। और तो केमिस्ट्री हो गया। मैथ्स में मेरा मैथ्स गंदा था तो मैं बस यही कोशिश करता था कि पंद्रह क्वेश्चंस अटैम्प्ट कर दूं और वो बिल्कुल सही हो सारे। और फिज़िक्स में टचवुड मेरा अच्छा ही था फिज़िक्स। फिज़िक्स में सेम क्वेश्चंस आप, मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते थे और मॉक एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस आते थे वो प्रैक्टिस करते थे, उससे हो गया था।
लास्ट का वन मंथ में जो है ना।
हाँ।
और फिजिक्स में मॉडर्न फिजिक्स सबसे ज़्यादा स्कोरिंग होती है तो सबसे ज़्यादा मार्क्स वो लेके आ जाती है। इस बार तो एक शायद आप लोगों ने न्यूज़ सुनी होगी, वैसे तो अब आप अंदर हो आईआईटी के, कि कुछ सिलेबस भी काट दिया गया है ना, तो शायद अब आने वाले बच्चों के लिए थोड़ा तो रिलैक्स है ही कि जो गंदे से चैप्टर होते थे वो कुछ कुछ तो रिमूव हो गए हैं। अब आ, इसमें जैसे हम और एक चीज़ आपसे पूछें कि एनसीईआरटी को लेके केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक को लेके आपका क्या व्यू रहा जब आपने तैयारी करी?
केमिस्ट्री आपकी एनसीईआरटी अच्छे से करी हुई है अगर ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक स्पेशली, तो आपके मीन्स के सवाल तो बहुत आसानी से हो जाएंगे, लेकिन वो एनसीईआरटी ढंग से करना ही एक चैलेंज होता है। तो आप क्वेश्चंस जो आते हैं, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो क्वेश्चंस एक बार आपने देख लिए, जिस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं वो टॉपिक एक बार आपने पढ़ लिया अच्छे से और समझ लिया और याद भी कर लिया उस चीज़ को, तो इनऑर्गेनिक हो जाता है।
बेसिकली जो लोग ने एक ऐसा बना रखा है कि एनसीईआरटी एनसीईआरटी तो एनसीईआरटी में क्या करना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि लाइन बाय लाइन उसको पढ़ना है, जिस चैप्टर को पढ़ना है और दो से तीन बार पढ़ना है, तभी कहीं जाके कुछ उसमें से निकल के आता है, है ना। तो ये है। और एक हम ऐसे ही ऐसे ही मैं सोच रहा था पूछने का आपसे कि लाइफ इन आईआईटी ख़ासतौर से खड़गपुर एकेडमिक्स, क्योंकि बहुत रिगरस माने जाते हैं, जैसे पुराने जो जेन वन आईआईटीज़ हैं ख़ासतौर से कानपुर खड़गपुर के बारे में अगर हम बात करते हैं तो कैसा कितना रिगर है अंदर पढ़ने का और आप उसको कैसे डील करते हो?
ठीक है, अंदर हमको क्लासेस एट टू फोर के बीच में ही रहती है और उसमें भी गैप्स मिलते हैं हमको, पूरा पैक नहीं रहता है, तो फ्री टाइम बहुत ज़्यादा है। फाइव ओ क्लॉक से आपका अगले दिन पूरा फ्री है, तो एकेडमिक्स उस टाइम में संभल जाता है और उसके बाद पूरा मस्ती ही है। मतलब आपको जो करना है आप कर सकते हो, आप खेलना है तो खेल सकते हो, क्लब्स वगैरह हैं उनमें ज्वाइन करके उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो और कॉम्पिटिशन्स भी होते रहते हैं कुछ कुछ, उसमें भी पार्ट ले सकते हो। और मतलब आपका एकेडमिक्स वहाँ पर थोड़ा ध्यान देना पड़ता है, लेकिन एक्स्ट्रा करिकुलर अच्छा है।
क्या चीज़ ज़्यादा टफ थी जेई की प्रेप या अंदर जाके एंड सेम देना?
जेई की प्रिपरेशन ही ज़्यादा मुश्किल।
प्रिपरेशन ज़्यादा टफ थी है ना?
एंड सेम तो मतलब एंड सेम के लिए हमको ज़्यादा क्लास अटेंड एक बार आप कर लिए तो और क्लास अटेंड करना प्लस वहाँ पर भी प्रीवियस ईयर लगाना, इन सबसे एंड सेम हो जाता है।
वहाँ पे भी प्रीवियस ईयर काम कर रहे हैं। गुड तो लाइब्रेरी में कलेक्शन रहता है प्रीवियस ईयर पेपर्स का हाँ।
हाँ।
अच्छा और आप जैसे दिल्ली में रहते थे या मतलब एनसीआर में रहते थे, अब खड़गपुर चले गए जो बंगाल का पार्ट है, तो हॉस्टल में फ़ूड कैसा है?
मैं फूड, हमारा हॉस्टल का तो फूड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। वहाँ पर मेस जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो लोकल तो नहीं है, वो शायद दिल्ली के ही हैं, तो खाना अच्छा मिल जाता है हमको।
तो फर्स्ट ईयर वालों को भी मिलता है या सेकंड थर्ड फोर्थ वालों को भी मिलता है?
हमारा हॉस्टल सिर्फ फर्स्ट ईयर है, बाकी हॉस्टल्स में सेकंड थर्ड ईयर भी हैं। हमारा तो हमको फूड अच्छा मिल जाता है, लेकिन बाकी हॉस्टल्स में थोड़ा फूड की मतलब फूड का टेस्ट थोड़ा कम है, क्वालिटी अच्छी है।
तो फर्स्ट ईयर में मतलब फूड का एंजॉयमेंट है, तो मतलब फर्स्ट ईयर में बिल्कुल घर की याद नहीं आ रही है।
हाँ। नहीं।
ओके, तो लेजर टाइम में तो जैसे और भी जो आपके सीनियर्स होंगे अक्रॉस अदर ब्रांचेस वगैरह, तो कुछ कुछ सोचा है आगे क्या करना है लाइफ में, या डिस्कशन होता है कि जी आर ई जी मैट देना है या सिविल सर्विसेज में जाना है या स्टार्टअप करना है, या क्या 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 सोच रहे हो आगे करने का आप?
भी जिस तरीके से चीज़ें हो रही है, मैं मतलब मास्टर्स इसी फील्ड में करने का सोच रहा हूँ, मैकेनिकल वाली में फील्ड में ही। और मतलब इसमें इंटरेस्ट है क्योंकि, और आपका सिर्फ बीटेक से मतलब बीटेक अच्छा है, लेकिन आपको एक और स्पेशलाइजेशन चाहिए।
आज की डेट में तो एक्चुअली बीटेक से मतलब आईआईटी से बीटेक करके जो मतलब आपका प्लेसमेंट तो अच्छा हो ही जाता है, बट वर्ल्ड अगर अक्रॉस द ग्लोब अगर हम देख रहे हैं तो मास्टर्स अब रिक्वायर्ड होने लग गया है। मतलब आज से दस साल पहले अगर हम देखते थे या पंद्रह साल पहले देखते थे तो आईआईटी से पास आउट होके आप आज भी अच्छा प्लेसमेंट है, नो डाउट है उसके अंदर, बट स्टिल मास्टर्स थोड़ा सा एज तो ले ही आती है, चाहे मैनेजमेंट में करें और चाहे एमएस में करें। तो और कोई एडवाइस जो आप आने वाले स्टूडेंट्स को देना चाहते हैं कि उनका मेंस और एडवांस 2024 में उनको कुछ direct from the horse's mouth सुनने को मिले कि क्या करना चाहिए?
बस ये कहना चाहूँगा कि प्रेशर लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा प्रेशर होना चाहिए कि आपको पढ़ाई करनी है। और लेकिन पेपर देते वक्त आपको बिल्कुल स्ट्रेस में नहीं रहना है कि आप पेपर दे रहे हैं या आपसे क्वेश्चंस नहीं हो पाएंगे। आराम से कूल माइंडेडली आप पेपर करेंगे तो पेपर बहुत आसानी से हो जाएगा।
So thank you so much for being in this podcast and we wish you all the best for your future. और ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट के लिए और बाकी आई के बारे में जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहिए। हमारे इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। All the best for your preparation.